Love Infinite channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं आप या स्पिरिचुअलिटी आपको अचानक से पॉपअप हो रही है, यानी कि आपके माइंड में आपके सोल से उजागर हो रही है, आपको लग रहा है कि नहीं बस हो गया, ये थ्री डी लाइफ, घूमना फिरना, पैसे, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला सिस्टम अब सब ख़त्म करना है, बस हो गया, बहुत late night party, dance, drama सब कुछ हो गया। इसके अलावा क्या, खूब पैसा कमा लिया, सब कुछ कर लिया, नेम फेम हो गया, या अगर ऐसा भी नहीं है लेकिन आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं और बहुत ज़्यादा सेपरेशन के स्टेज पर स्टक फील कर रहे हैं, अब आपको लग रहा है इसके आगे क्या, अब मुझे क्या करना चाहिए, और SPIRITUAL TRANSFORMATION आपका होने लग गया है और आप सोच रहे हैं कि एंजल्स नंबर्स भी मुझे अचानक दिखने लगे हैं, इस तरह की वीडियोस दिखने लगी हैं, ज़्यादा ही स्पिरिचुअलिटी की तरफ जा रहा हूँ या जा रही हूँ। जो पहले नहीं किया पवित्र चीज़, पॉजिटिव चीज़, वो लगातार आप कुछ नया करने लगे हैं। तो ऐसी क्या SPIRITUAL TRANSFORMATION है जो अधिकतर आपको चार पांच चीज़ों की तरफ लेके जाती है? SPIRITUAL TRANSFORMATION तो आपको मालूम ही है कि हाँ, स्पिरिचुअली आप हाई हो रहे हैं, आप नया पॉजिटिवली चेंज हो रहे हैं, TRANSFORMATION हो रहा है, यानी कि बदलाव आ रहा है। जो पुराना काम कर रहे थे, जो पुरानी जॉब कर रहे थे, जिन पुराने रिलेशनशिप्स में थे या घर, कपड़े या लाइफस्टाइल था, वो सब कुछ बदल रहा है एक पॉजिटिव मैनर में, एक पॉजिटिव वे में। तो ऐसे कौन से सिम्टम्स हैं जो बिल्कुल ही ना भूलने वाले हैं और आपको लगता है कि ये SPIRITUAL TRANSFORMATION ही है या मेरे साथ कुछ और हो रहा है? अगर आप सेल्फ डाउट में हैं तो आपका सेल्फ डाउट आज क्लियर कर देते हैं। नंबर वन, पहली बात तो ये है कि when things start to fall apart, जब आपको कुछ चीज़ें खोने लगेंगी, जब रिलेशनशिप्स आपके हाथ से जाने लगेंगे, इधर उधर के, अपनों के, दोस्तों के, तब आप समझिए कि आपका SPIRITUAL TRANSFORMATION होने लगा है। आपको इवन ये भी याद रहने लगेगा कि अच्छा, मैंने ये जॉब तब छोड़ी थी, ये वाला रिलेशनशिप अपने आप ही पीछे छूट गया था समटाइम। या फिर अभी अगर आप इसी स्टेज पर हैं, अभी आप सेल्फ डाउट में और आपको समझ नहीं आ रहा कि मेरे ये जो दोस्त थे या सिबलिंग्स थे इतने अच्छे थे अब तक, सडनली इन्हें क्या हो गया है, ये क्यों इतना ज्वालामुखी की तरह फट रहे हैं, ये मेरे अगेंस्ट क्यों हो रहे हैं, मैं तो जब ट्रांसफॉर्म हो रहा हूँ, जब मैं कुछ अच्छा कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ये इतने अगेंस्ट क्यों हो रहे हैं और मुझे इनके अगेंस्ट होने में मुझे कुछ चुभ नहीं रहा, मुझे ये लग रहा है कि ठीक है तुम लोग भी यहाँ से चले जाओगे तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर ऐसा लग रहा है तो ये समझ लीजिए आपका SPIRITUAL TRANSFORMATION हो रहा है और न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में नई-नई आने लग गई हैं।
और इस चीज़ से घबराइए मत कि पुराने रिलेशनशिप ख़त्म हो रहे हैं। जो नहीं है ना रिलेशनशिप या जो चीज़ आपके लिए नहीं है ना, वो जाएगी ज़रूर। तो उन्हें जाने दीजिए, जाते हुए देखिए, एक साक्षी भाव में रहें कि यस, साक्षी मतलब विटनेस रहें कि हाँ ये हो रहा है मेरे साथ, क्योंकि मैं बॉडी नहीं हूँ, मेरा जो नाम है मैं वो नहीं हूँ, मैं कोई मेल और फीमेल भी नहीं हूँ, मैं एक आत्मा हूँ। बस एक आत्मा के रूप में साक्षी भाव से अपने लिए जो भी कुछ हो रहा है, जो भी ट्रांसफॉर्म हो रहा है, जो चीज़ें आपके हाथ से जा रही हैं, जो रिलेशनशिप्स आपके हाथ से छूट रहे हैं, उन्हें जाता हुआ देखने देखने देखने, देख लीजिए, <laughs> देखते रहिए उन्हें, तो जाने दीजिए। मेरे कहने का मतलब है you will lost but you will gain peace eventually. अंत में एक प्रेम, एक आनंद, एक शांति जिसे कहते हैं। बेसिकली हम शांति और मोक्ष के मोक्ष के पीछे ही तो भाग रहे हैं। हमें क्या चाहिए? शांति चाहिए, है ना? बहुत हो गया डांस ड्रामा, बहुत हो गया दुनिया के Karmic और नार्सिसिस्ट रिलेशनशिप, ट्विन फ्लेम भी बहुत हो गया। ट्विन फ्लेम ने नहीं मिलना है तो फिर जाओ, आप भी जाओ, बस आपने ये सोच लिया है। It means spiritual transformation आपका बहुत अच्छी तरीके से हो रहा है। दूसरी बात ये बताती हूँ जो कि आपको भूलते नहीं है, इस तरह के सिम्टम है जब आपका SPIRITUAL TRANSFORMATION हो रहा है, वो है जब आप वाकई कंफ्यूज हो रहे हो, जब आपको लग रहा हो कि ये वाकई मेरे साथ हो रहा है या मेरा दिमाग सोच रहा है, क्या मैं ये टेलीपैथी कर रहा हूँ, ये मुझे एंजल नंबर्स दिख रहे हैं या मैं एंजल्स नंबर खोज रहा हूँ खुद, मुझे ट्विन फ्लेम के वीडियोस दिख रहे हैं या मैं जानबूझ के देख रहा हूँ, क्योंकि मैंने एक वीडियो देखा तो दस तो आएंगी उसी से रिलेटेड, क्योंकि यूट्यूब का तो इसी तरह का पैटर्न है, जो देखेंगे उसी तरह की चीज़ें आपके सामने आएंगी। तो फिर मुझे एंजल नंबर यूट्यूब पे क्यों नहीं, उसके अलावा भी क्यों दिख रहे हैं? मेरा दिमाग ख़राब हो रहा है या मैं सच में स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ रहा हूँ? तो अगर इस तरह की कन्फ्यूजन है तो समझ लीजिए आप वाकई आगे ही बढ़ रहे हैं, आपकी रिसर्च या खोज लगातार बढ़ रही है। बहुत लोग ये भी कहते हैं कि ये वाकई रिसर्च हो रही है या मैं पागल हो रहा हूँ। <laughs> तो जब आपको ये लग रहा है ना कि मैं पागल हो रहा हूँ, तो समझ लीजिए ईश्वर आपके साथ है, आप पागल नहीं हो रहे, आप बिल्कुल सही सही जगह पर चल रहे हैं, राइट पैथ पे चल रहे हैं। नंबर थ्री मैं ये बताना चाहूँगी, लैक ऑफ ट्रस्ट। आपको हर किसी पर अब ट्रस्ट नहीं रहने लगा, जैसे कि आप पहले पे सब पे कर लेते थे और फिर बाद में धोखा खाते थे, खाते थे ना। तो इसी तरीके से चाहे वो छोटा धोखा हो, चाहे बड़ा हो, पैसों का हो या रिलेशनशिप का हो, लेकिन आपने ऐसा किया, विश्वास जहाँ किया वहाँ आपको विश्वासघात मिला। तो समवन और समथिंग, अब किसी भी चीज़ पर आपको विश्वास नहीं होता, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, फाइनेंस हो, अपना जॉब हो, कोई रिलेशनशिप हो, आप कहते हैं चलो ठीक है, मुझे किसी पे विश्वास ही नहीं है। चौथी बात ये कहूँगी कि आपको ये लगता है कि सारी दुनिया आपके अगेंस्ट है, you feel that whole world against you.
मुझे कोई सुन ही नहीं रहा, मुझे कोई समझ ही नहीं रहा। अब तो मैं बहुत कुछ अच्छा जान गया हूँ, जान गई हूँ, मुझे बहुत कुछ बताने का मन है। अरे सुन लो भाइयों, सुन लो, आप बताने को हो तैयार, अपने घर में भी बेटा ऐसे करो, हस्बैंड ऐसे सुनो, बेटा बिटिया रानी ऐसे करो, ये करो, वो करो, मुझसे सुनो, मुझसे सुनो, मुझसे सुनो, मुझे आता है। सब आपको छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं, अरे पता नहीं इनको क्या हो गया, छोड़ो यार, छोड़ो, भागो इनसे। तो सब आपसे भाग रहे हैं, it mean समझ लीजिए SPIRITUAL TRANSFORMATION आपका बहुत अच्छा चल रहा है। और नंबर फाइव ये कहूँगी कि आपको सच में पूरे वर्ल्ड में जो ये क्रुएल्टी हो रही है हर तरह की, हर तरह की, चाहे वो पॉलिटिक्स में हो, चाहे वुमेन का जो भी शोषण होता है ये सब हो, या जो भी कुछ गलत हो रहा है, या प्राइस हाइक हो रहे हैं, या जो भी कुछ हो रहा है देश में, विदेश में, वेदर में, और जो ह्यूमन बीइंग जो हम लोग कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें असहनीय हो रही हैं। आप बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो रहे हैं, समटाइम वायलेंट भी हो जाते हैं, समटाइम अपने विचारों को दूसरे पर थोपने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये वाली स्टेज है आपकी SPIRITUAL TRANSFORMATION की। इसके बाद आपको क्या होगा कि आपकी रिसर्च बढ़ती जाएगी और आप बहुत ज़्यादा ज्ञान प्राप्त कर लेंगे। जब आप विजडम में आ जाएँगे तो समटाइम जब स्पिरिचुअल विजडम आ जाएगा तो साथ ही साथ स्पिरिचुअल ईगो भी आ जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, स्पिरिचुअल ईगो को थोड़ा बाहर ही रहने दीजिए और स्पिरिचुअलिज्म को अपने अंदर अपनी आत्मा से जोड़ के रखिए, फिर देखिए क्या मज़ा आता है। भगवान का साथ कभी मत छोड़िए, भगवान से ऊपर निकलने की ज़रूरत नहीं है, उनके उन, भगवान बनने की ज़रूरत नहीं है, आप बस प्यार बने रहिए। Just be love, don't try to find love outside this world, है ना। अपने से बाहर प्यार को मत ढूंढिए, बस आप खुद प्यार बन जाइए। तो किसी के अगेंस्ट नहीं जाना है, दुनिया के अगेंस्ट नहीं जाना है। जो लोग आपको छोड़कर जा रहे हैं, जो सिचुएशन आपको छोड़ के जा रही है, जो सामान आपके पास नहीं रह रहा है, मान लीजिए समटाइम चोरी भी हो जाता है, तो समझ लीजिए वो आपका था ही नहीं, तो किस बात का डरना है। जो है वो मिलके रहेगा, जो आप डिज़र्व करते हैं वो मिलेगा ही मिलेगा, और जो चीज़ रहनी ही नहीं है आपके पास तो वो रहेगी भी नहीं, तो फिर किस बात का डर है। इसीलिए हर तरह के दुख से, हर तरह के दर्द से, हर तरह के डर से बाहर निकलने की कोशिश कीजिए और SPIRITUAL TRANSFORMATION पर नो डाउट, सेल्फ डाउट बिल्कुल भी मत कीजिए और इंजॉय कीजिए। Thank you so much and all the best. Bye bye.